हेलो फ्रेंड स्वाधत है आपके अपने यूटूब शैनल ओनलाइन जीके जीस क्लासिस के एक और बहतरीन क्लास में आज की इस क्लास में हम लोग परहेंगे क्या तो उद्धे प्रिकास जीके द्वारा लिखा गया कहानी तीरिच को हम लोग सुनेंगे यखीन मानिये इस वीडियो को देखने के बाद आप तीरिच कहानी को जिन्दगी में कभी नहीं भूल सकते हैं क्योंकि बिना किताब देखे हुए हम आपको कहानी सुनाएंगे और उस कहानी को दिमाग में फिट करने की हम खुद गरांटी लेते हैं अगर ये कहानी आपको याद नहीं होता है इस वीडियो को डिसलाइक कीजिएगा अनसबस्क्राइब कीजिएगा और इस चैनल को छोड़ दीजिएगा कभी देखने मत कीजिएगा कौनों वीडियो ये गरांटी है मेरा कि आपको हम तिरिच कहानी याद करवाएंगे ठिक है किताब बंद करके याद करवाएंगे ठिक है आप अभी तक यूटुब पे कहीं भी पढ़े होंगे तो लोग जो हैं बोर्ड पे या तो पीडियप लेके आएंगे आपको पढ़वाएंगे या त तो किताब लेके आएंगे और आपको पढ़के सुनाएंगे लेकिन आज वैसा कुछ नहीं होगा यूनिक चीजे यूनिक लोगों के साथ हम कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों ने सपना जब देखा है टौपर बनने का टौपर की तरह परहेंगे भी तो इसे जो अब्जेक्टिव का वीडियो अल्रेडी अपलोडेड है आज ही हमने अपलोड किया है तो उस वीडियो कुछ जायकर आप देखिए जो नहीं देखे हैं उनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है वो जाकर देख सकते हैं चले इस कहाने के बारे में हम लोग स्टार्ट करत तो पहले इस कहानी की पड़िच है तो यह कहानी जो है बाप और बेटे के उस दर्द को दर्साया गया है जिसमें बाप और बेटे गाउं में रहते हैं और गाउं से जब बढ़ते हुए सहर की तरफ जाते हैं तो सहर का डर जो एक गाउं के व्यक्ति में बना रहता है कि सहर म जाते हैं तो ऐसे होता है वैसे होता है तो वही घटना को जो है इस कहानी में बताया गया है कहानी की सुरुवात होती है लेखक से लेखक कहते हैं कि इस कहानी का यानि तेरीछ कहानी का संबंध मेरे पिताजी से है मेरे सपने से है और सहर में सहर के बारे में सोचने वाले उन स लेखक के पिताजी से है, लेखक के सपने से है और सहर के बारे में सोचने वाले, डरावना सोचने वाले की सहर में जाएंगे तो ऐसे होता है, उन्हें सब ही लोगों से है, कहानी की सुरुवात करते हैं, तो कहानी की सुरुवात उससे होती है, जहां पे लेखक के पिताजी की उम्र जो है, पचपन साल के होते हैं, और लेखक के पिताजी बोलते कम हैं और सोचते जादा हैं, लेकिन उनके पिताजी को पूरा गाउं जानता है, और उनकी खामूसी में ही उनका पूरा ग्यान छुपा हुआ है, ठीक है, लेखक काते हैं कि हमें अपने पिताजी पर गर्व है कि पिताजी जो है, हमारे रक्षक है, हमारे देखभाल करते हैं, भले कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन जब भी बोलते हैं, हमको राहत महसूस होती है, ठीक है, आगे कहते हैं लेखक कि महीने में एक दो बार, जब हम अपने बहन के साथ, छोटी बहन के साथ घूमने जाते हैं, तो पिताजी जो है, अपने मुह में तंबाकू डाल लेते हैं, तंबाकू काने का मतलब खाइनी लोग नहीं खाता है, खाइनी या पाण, डाल लेते हैं, और हम दोनों की अंगुलिया पकर कर रोड पे घूमाने ले जाते हैं, महीने में एक दो बार, तो सब घुमाने ले जाते हैं तो मेरी जो छोटी बहन है उसका प्रस्ण कुछ जादा ही होता है जैसे कि हम लोग भी अपने छोटे भाई बहन को घुमाने ले जाएंगे तो पूछता है सब नहीं कि देखें उप्रवा पे उचीरिया है उसका का नाम है वो दिवाल पे लिखा हुआ है उसका का नाम है ऐसे पूछते हैं तो उसी प्रकार लेखक की बहन जो छोटी होती है वो भी प्रस्ण जो है बार-बार रास्ते में करते रहती है तो उसके प्रस्न का उत्तर लेखक तुरंत देते हैं, क्यूं देते हैं, कि पिता जी को बोलना नहीं परे, और वो जो सोच रहे हैं, उन्हें डिस्टर्प ना हो, इसलिए जो है वो तुरंत, जैसे ही उनकी बहन क्वेश्चन पुछती है, तब पिता जी के एंसर देने से का नाम है, ऐसा जब प्रस्न होता है, तो ये जल्दी इंसर देते हैं, जिसे पिता जी को बोलना ना परे, और वो जो सूच रहे हैं, जिस दुनिया में अभी हैं, वहां से उनको डिस्टर्वेंस महसूस नहीं हो, ठीक है, लेकिन कभी-कभी पिता जी के चुपी जो है, ले फीज देना होता है, तब पिता जी से कहते हैं, लेखक की स्कूल का फीज भरना है, तो एक दिन हुआ, पिता जी कुछ भी नहीं बोलते हैं, दो दिन हुआ, पिता जी कुछ भी नहीं बोलते हैं, तो लेखक को भी लगता है, और लेखक के मा को भी लगता है, कि हो सकता है, फीस के बारे में भूल गए हैं और वो फीस नहीं जूटा पा रहे हैं ठीक है ऐसा उन्हें लगता है लेकिन तीसरे दिन लेखक जो है लेखक के पिताजी एक लिफाफे को जो है लेखक को देते हैं और कहते हैं कि इस लिफाफे को लेकर डॉक्टर के पास जाओ उस डॉक्ट जैसे ही उन्होंने उस लिफाफे को डॉक्टर को दिया, तो डॉक्टर जो है लेखक को एक दम नास्ता पानी करवाता है, उसके बाद अपने बेटे से चीन पर चीन करवाता है, और उसके बाद कह तीन वो सौसो के नोट दे, उसके हाथ में देता है और कहता है कि जाइए बेटा और वहाँ से आने के बाद यह बहुत खुस होता है कि मेरे पिताजी का मान सम्मान जो है इतना है कि एक लेटर देखकर उन्होंने पैसे दे दिया और इस बात का फिर जो है लेखक को गर्व होता है कि मेरे पिताजी जो है एकदम ऐसे देखती हैं जिनका सम्मान है समाज में हमारे पिताजी पे गर्व है उसके बाद कहते हैं कि हमें ऐसा महसूत होता है कि पिताजी अगर हम मेरे साथ हैं तो हमें एक महल में रह रहे हैं ठीक उच्षा है एकदम बुर्ज खलीफा होता है एकदम उच्षा वैसे हैं ऐसा लिखक मशूस करता है पिता जी के होने पर ठीक है? तो वैसे ही बाते आगे बढ़ते रहती है एक दिन की बात है पिता जी जो है घूमने जाते हैं जंगल की तरफ पकडंडियों पे पकडंडी जानते हैं जो खेत का क्यारी होता है जिसमें घेरा हुआ रखेत उसी पे घूमने जाते हैं साम का समय रहता है तो साम की समय घूमने जाते हैं तो पिताजी जब साम को घूम कर रिटर नाते हैं घर पे तो देखते हैं कि लेखक द में जो है बैंडेज बना हुआ है तो उस टकने को देखने के बाद कहते हैं आखिर जब घर पे आते हैं लिखक के तो उनके पीछे पीछे जो है गाओं के कुछ लोगे भी जो है आने लगते हैं गाओं के लोग भी जो है आने लगते हैं तो गाओं के लोगों को देखकर पिता जी आ रहे हैं जब साम के समय, first of all उनके पेर पे जो है बेंडिस बना हुआ है और दूसरा बात कि गाउंके लोग उनके पीछे आ क्यों रहे हैं तो आते हैं तो पता चलता है गाउंके लोगों से ही क्योंकि पिता जी उतना बोल नहीं पाते हैं, तो गाउं के लोगों से ही पता चलता है कि उनको जो है तीरिछ ने काट लिया है अब आपके मन का एक प्रस्न है कि आखिर तीरिछ है क्या तो तीरिछ एक बिसैला बिसैला का है छिपकली है लिजार्ड है लिजार्ड तीरिछ एक बिसैला छिपकली है जो जिसका बिस जो है ब जाधा होता है और वो काटने के बाद काटने के बाद चोबिस घंटा के अंदर ही जो है आपकी मृत्यू कर देता है ऐसा जो है लेखक का मानना है तो गाउंवाले भीर लगादेते हैं छिपकली जो भी तीरी छह है उनको काटे हुए रहती है तो गाउं में ही एक नाई रहता है नाई मतलब समझते हैं जो हजाम होता है तो वही नाई रहता है जिसका नाम होता है चुटुआ तो चुटुआ नाई आता है तो गोईठा के राख और अरंड के पत्ते अरंड ये वो पेर होता है जिसका पत्ता लेकर आता है और वो जो है जार फूक करता है क्योंकि काटने पर तिरिछ काटने पर वो चुटुआ नाई ही जो है जार फूक करता है जार फूक चलते रहता है पिता जी का गाउं के लोग भीर लगा के चारो तरब से घेरे हुए रहते हैं देख भे करते हैं गाव में का महाल होता है कोनों के साप कट लेवे ता चारों तरप से घेर के जालफू खोड़ा है आदमी मजा ले रहा है है कि नहीं तो ऐसे ही होता है इनके साथ भी तो ये सब बाते चलते रहती है तो लेख़ग को कहानी कुछ है सपने याद आने लगते ह है सपने कि हम को हम भी सपने तिरीच के बारे में देखते हैं कि सपने में झेंगल में रहते हैं और जंगल में नहीं त्या given तो तिरिच के बारे में लेखक को भी जो है कुछ जानकारियां है जानकारियां ये है कि अगर तिरिच ने काटा है तो उसको मार दीजिए अगर तिरिच ने आपको काटा है तो तिरिच को तुरंत मार दीजिए नहीं तो तिरिच अगर आपको काट के जैसे ही वो अपने अस् लोट जाता है ता आपकी उसी वक्त तुरंत जो है मृत्तिव हो जाती है ठीक है ऐसा लेखक को जानकारी है लेखक को इस बात की जानकारी है कि अगर तिरिश आपको काटता है और 24 गंटे के तिरिश काटता है और काटने पर अगर आप उसको तिरिश को नहीं मारते हैं और व वालों का मानना है और लेखक भी जो है इस बारे में जानता है क्योंकि सपने में आये थे तो एक और बात लेखक जानता है कि अगर तिरिच आपको काटेगा कैसे तो तिरिच जैसे कि सांप हम लोगों को काटता कैसे है अगर सांप के सरीर पे हम लोग पैर रख देते हैं तब सांप खिसला के काट लेता है हमने के लेकिन तिरिच कब काटता है जब तिरिच से आप आख में आख मिलाएंगे तभी तिरिच आपको काटेगा और वो तब तक अगर आख तिरिच से मिल गया ता आपका जो है बचना मुस्किल है और जब लेखक सपना देखते थे तो उनकर आँख से आँख मिल ही जाता था ठीक है तो तीरिच जो है खरेदता था लेखक को सपना में और भागते थें चिलाते थें और का होता था तो लास्ट में जब जैसे की सपना हम लोग भी देखते हैं तो जैसे मेन का मुखे वाला रहता है सपना में तूट जाता है या था माई आके जगा देती है यह त भावुजी आके जगा देती है है कि नहीं उसी प्रकार लेखक के साथ भी होता है जैसे उसको काय नहीं मारेंगे तो पिषाब करके कि अगर पेसाद में लोट जाता है तो आपके रित्ती हो जाएगी, तो इसी लेखक का ही वո दोस्त था, जिकर नाम था, थानू, थानू नाम था, जो बहुत अच्छा ले खक के दोस्त हैं, इस कहानी में, दोस्त हैं, तो थानू कहता है, कि अगर तिरिच आपका पीछा कर रहा है यानि कि तिरिच से आपका आँख मिल गया और वो आपका पीछा कर रहा है तो का करेंगे तो धीरे धीरे जैसे कि आप सीधा मत भागिए कहल जाता है कि अगर आपको हाथी खरेद रहा है तो आप सीधा मत भागिए, टेरह टेरह भागिए, जिसे हाथी जो है ठक जाएगा और आपको छोड़ देगा, ठीक है? अगर हाथी खिसला जाता है और आपके पीछे-पीछे भाग रहा है मारने के लिए, तो आप सीधा मत भागिए, क्योंकि सीधा हाथी आपसे भी जो है त तो उसी प्रकार अगर आपको तीरीच पीछे से पीछे पड़ जाता है तो सीधा मत भागिए तेरहा भी मत भागिए आप जो है तेजी से भागिए और कदम को पहले एक दम थोड़ा-थोड़ा डेग बरहा कर भागिए और उसके बाद लंबी-लंबी छलांगे मार कर क्यूं? क्यूंकि ठानू बताता है कि जब हम लोग दोरते हैं तो हम अपने पनजे का निसान तो छोड़ते ही थे साथी साथ उच्ष पनजे के निसान में हम लोगों के सरीर का सुगंद भी छूपा हुआ रहता है तो सुप के लिए जो है जब पीछा करता है तो वही सुगंध को सुंगते सुंगते आपसे भी स्पीड दोडता है तो इसलिए कहता है थानू कि जब आपका पीछा करे ये क्या बोलते हैं तीरीच अगर पीछा करे तो पहले आप छोटे छोटे कदम लेके भागिए और उसके बाद लंबा लंबा छलांग मार कर भागिए कि छोटे छोटे कदम परत तुरंते सुंग सुंग के तीरीच तुरंत पहुँच जाएगा लेकिन बरा बरा कदम में उसको जो है फड़क जादा होगा तो उसको सुंगाई जो है कम सुंगाई देगा इसलिए अगर आपकी तीरिश पीछा करता है तो थोड़े छोटे-छोटे कदम से भागिए उसके बाद लंबी-लंबी छलांगे मार कर भागिए तो ऐसा सभी जो है वो लेखक भी जानता है उसके दोस्त भी जानते हैं ऐसा हुआ हुआ रहता है और ये सपना के बारे में बताते हैं लेखक तो इलाज चलते रहता है और साम का समय रहता है और सुबह को पिता जी को जाना रहता है सहर में सहर में किसलिए जाना रहता है तो अरजी होता है अरजी कहाने का मतलब कि कोट में पेसी होता है किसलिए तो गहर के बारे में गहर पे जो है लेखक के घर पे कुछे केस चलते रहता है तो उसी को लेकर जो है अरजी होता है अदालत में आदू बार अरजी पोस्पॉंड हो गया था कहा है कि मतलब कि एक बार जब अजी आया था तो नहीं गय थे पिता जी, दूसर का बार भी आया था तो नहीं गय थे, तीसर का और लास्ट बार आया था, अगर इस बार नहीं जाते हैं, तो घौरों भी का जाता और पिता जी को जेल भी हो जाता है, इसलिए इस बार पिता ज जाना परा लेकिन पिता जी सहर जाने से हिच की चाते थे यानि सहर जाना उनको पसंदे नहीं है कहा है कि हमनी के गाउं के लोग कहल जाता है जिसे घरे आप लोग भी गाउं से बिलोंग करते हैं तो कहा जाता होगा कि सहर में जाएगा ता आपको रस्ते में बेच देगा सब अईसे हो उसे कहल लाता है तो पिता जी को भी लेखक के पिता जी को ये डर सताते रहता था जिसके कारण वो जाना नहीं चाहते थे लेकिन ये जो है लास्ट पोजिशन था अगर नहीं जाते तो जेल भी होता और उन्हें उनका घर भी बिक जाता छिना जाता चिक है तो लास्ट जो है पोजिशन में इन्हें जाना पड़ता है तब गाउ में हम लोग होते हैं तब गाउ से जब रोड पे जाईएगा त गाउ तो वो ऑई से जी 2-4 किलमीटर अंदर रहता है और लेखक का गाउ भी जो है रोड से 2-4 किलमीटर अंदर है रोड पर जाकर बॉस का इंतिजार करना होता है कि बॉस आएगा तो फिर हम बैठेंगे तो फिर जाएंगे तो इसे ही लेखक को भी जो है दू किलो मिटर गाउं से रोड पर जाकर खरा होना पड़ता था bus का इंतिजार करना होता था अदीन बर में दू-तीन को bus से आता था ठीक है तो उसी प्रिकार bus का इंतिजार कर रहे थे पिता जी तो सोभाग के देखिए कि कभी-कभी उस रोडवा से जो है tractor या pickup भी जाते रहता है तो हम लोग अगर पाचान के रहता है तो वही में बैठ के हाथ देते हैं तो बैठ के चल जाते हैं बांस के पैसो पज जाता है है के नहीं तो लेखक के पिताजी भी रोड पे खारा थें तो गाउं से ही एक tractor सहर की ओर जा रही थी तो सहर की ओर जा रही थी तो उसी में जो है लिखक के पिता जी जो है बैठ जाते हैं अब बैठ जाते हैं ट्रेक्टर में गाउं के 10-20 वादमी बैठल जाता है तो बात निकल जाता है कि पिता जी को जो है तिरिछ निकल है काटा था काटा था तो उसी ट्रेक्टर में वो आदमी रहता है जिकर नाम रहता है पंडित राम उतार तो पंडित राम उतार का कहता है कि हमने सुना है कि आपको तीरी छिकाटा है तो बात निकले लगता है तो गारी में जनबे करते हैं 75 गो आदमी रहता है 75 तरह के बाते होती है तो गारी में ट्रेक्टर में 10-20 गो गाओं के आदमी था 10-20 तरह के बात होता है कहे लगा सब ट्रेक्टर में कि तीरिच काटता है तो 24 गंटा के अंदर भी जो है उसका असर ह बोता है राम अवतार ने ऐसा कहा ठिक है अब उसके दूसर वैक्दी कह रहा है कि ठीक किया आपने तीरीच को मार दिया लेकिन तीरीच को मार कर आपको जला देना चाहिए था आपने जलाया की नहीं तो ही कहते हैं कि हम नहीं जलाएं हैं तो नहीं जलाएं हैं तो तीरीच जो है आपका फोटो खीच लिया होगा समझ गया है आई सीनु कहा जाता है कोगवा में कि साप को जब आप मार रहे हैं तो वह आपका फोटो खीच लेता है आप फोटो खीच के जो है ये ट्रेक्टर में बैठा हुआ वेक्ति कह रहा है कि आपने मारा उसको ठीक किया लेकिन उसको जला देना चाहिए था वो आपका फोटो खिच लिया होगा और वो जो है रात में जिन्दा भी हो सकता है जैसे कि हम लोग जो है घर पे भी रसी या साब को मारते हैं तो उसको ज जाते हैं तो रात में बीगते नहीं हैं लोग हम लोग किसी बरतन से ढखकर उसे रख देते हैं क्यूंकि चांदरी रोसनी में जो ओस गीरता है ओस पानी वो जो है उन लोगों के लिए अम्रित के समान होता है और अगर ओस गीर गया तो लोग जिन्दा भी हो सकता है तो ट् ठीक किया लेकिन उसको जो है नहीं जलाएं तो हो सकता है कि रात में जिन्दा हो गया होगा और जिन्दा हो गया होगा तो समझें कि वो आपको ड् inici me भी रहा होगा तो ड्号 रहा होगा तो इस बात का एगो अलग टेंसन तो अब सोच रहे हैं लेखक लेखक अपने पिटा ये सब जो हैं लेखा का सोच रहे हैं घरे बैठल आप पिता जी जो है गारी में जा रहे हैं पिता जी के पास दूग ओप्सन या तो हम लोट कर जाएं और तीरिच को जला कर आएं दूसरा ओप्सन कि हम अरजी के लिए जाएं अदालत में नहीं तो आज मेरा जेल भी हो तो उहे में जो है जिसे गाओं के आदमी से बतियाईएगा तो गाओं के आदमी डॉक्टरों से जादा जानता है तो ये पंडित राम आउतार जो है ये पंडित राम आउतार ये बैध था बैध कहें के मतलब डॉक्टर था जो जरी बूटी से जो है इलाज करता था तो य कह रहा है कि बीश का इलाज जो है बीश से ही होता है जिसे कहल जाता है कि लोहा लोहे के काटता है तो पंडित राम उतार कहते हैं कि बीश का इलाज जो है बीश से ही होता है तो जब धातूरा धातूरा जानते हैं जी एक पौधा होता है जिसमें से उजला उजला दूध तो कर रहे हैं कि धातूरे के अगर बीज यहां पे मिल जाए और उसको जो है पीस कर आप पी लें तो हो सकता है कि आपकी जान जो है बच जाए तो ट्रेक्टर चलते रहता है यह गाउं में रुकता है गाउं में रुकने के बाद खेत में धातूरा के बीज को खोजा जाता है खोजने के बाद उसको उसी गाव में पिसवाया जाता है और धतूरा के बीज करवा होता है तो कोई पी नहीं सकता है इसलिए चाय बनाके धतूरा के बीज उसमें डालके और लेखक के पिताजी को पिलाया जाता है पिलाया जाता है तो अब गारी ट्रेक्टर जो है आगे बढ़ती है ट्रेक्टर आगे बढ़ती है तो आगे चलके अब कुछो जो है इनको लेखा को मालूम नहीं चलता है तो नहीं चलता है तो पंडित राम उतार घरे आते हैं घरे आते हैं तो लेखा को पूछते हैं कि पि प्रेक्टर उतरा था उस समय साढ़े-सके आजप안 पहुन्य दसके आसपास हो रहा था उस समय हमने पिता जी को वहां टोल TGS के पास वही 삼 Watch चल आये था पंडित रामोटार। तो कहा कि वहां तक देखे थे और वहां पर आपके पिता जी उतरे थे तो उतर के पिसाब अब मास्टर नंदलाल जी मास्टर नंदलाल जी घरे आते हैं तो लेखक उन से पूछते हैं कि पिता जी का हाल चाल क्या वो सहर में पहुँच गये तो नंदलाल जी कहते हैं कि हमने उनको सारे 10 बजे के आसपास मिनर्वा टौकी जी सहर में उतरते हुए देखा है और वो जब उतरे थें तो उनकी हालत जो है थोरी खड़ाब थी सिर चकरार हा था और प्यास लगी हुई थी ठीक है तो मास्टर नंदलाल सारे 10 बजे बताए कि मिनर्वा टौकी तक आपके पिता जी उतरें उनकी सिर घुम रही थी प्यास लगी हुई थी उसके बाद लेखक को कौनो जानकारी नहीं होता है और बुध्यवार 17 मई 1972 को उसी दिन सहर में लेखक के पिता जी का जो है मृतिव हो जाता है लेखक के पिता जी का मृतिव उसी दिन हो जाता है के चले की मेरा ही कोई भाई जाता है और उसके साथ कुछ हो जाता है तो वो भले बताए या ना बताए लेकिन सुत्रों के मुताबिक कही ना कही कही ने कही कुछ है पता चल ही जाता है तो लेखक को भी जो है पिता जी के मृत्यू के बाद सुत्रों से जो है कुछ जानकारी म तो जानने की छाएं वो जताते रहा तो रमेश दत जो बैंक के करमचारी थें गाओं के ही थें तो बैंक के करमचारी थें तो जब काम के बाद लेखक जो है सहर में जाते हैं तो पता लगाते हैं तो इनके पास जब गयें तो इनके कहें कि हाँ पिता जी जैसे कि इन्होंने नुमान लगाया कि रमेसदत के यहां गए होंगे पिता-जी कियोंकि यह गाओं के उकरमशारी है और इस्टेट बैंक में ही जो है जैसे की एक रामीन विकास बैंक के साकारी में काम करता था लेकिन स्टेट बैंक देखा तो उसी में जो है इसके पिता-जी घूस गए लेकिन ही रमेशदत जो है पैसा काउंटर पे काम करता था यानि पैसा गीनता था हम लोग जिसे पैसा बैंक में कैसे जमा करे जाते हैं तो इसी रमेशदत पैसा काउंटर पे काम कर रहा था और 1972 की बाते हम कर रहे हैं 1972 में बैंक में रमेश दत 28,000 रुपिया के गड़ी गीन रहा था समझ रहे हैं उसमें 28,000 रुपिया की हम बाते कर रहे हैं 1972 में बैंक में रमेश दत 28,000 रुपिया मूडी गाड के गीन रहा था अचानक लेखक के पिता जी उसके यहां जाते हैं तो लेखक के पिताजी का मुँखly जो है दूरी से लपेटा लपेटा हुआ काने का मतलब कि शहर में इतना धूरी परता है कि रियल में येप आप जाएगह तो खुद नहीं चिनाएगए गाँ नहीं चिनाते हैं और जैसे ही रमेस दत्मूरी उपर उठाते हैं तो वो डर जाते हैं डर के के बार चिलाते हैं और बैंक में गोई होरन होता है जिसको बजा देते हैं काते हैं कि देखो कौन तो चोड डाकु आ गया पैसा को छीने ने आ गया तो बैंक में एको चपरासी हो रहता है तो बैंकों में चपरासी था जेकर नाम था राम किसोर तो राम किसोर तुरंते आता है आवकरा घंसीटते हुए ले जाता है और मारता पीटता है सब के करा को जब मारता हैं सभी सब शप्रासी तो ओकर और ऐगो होठ जो है कट गया रहता है होठ कट गया रहता है होन उस foreign उसे निकलते रहता है ठीक है उसके बाद ई memang उसके बाद रेखक पिता जी के सब ही जो पैसे कागली में सराते हैं बैंक के करमचारी उरेमचारी सब मिलके जो है छीनचान लेता है सब और उसको भेज देते हैं सब अब आगे लेखक बैंक के आगे जो है दुकान उकान रहता है तब पान के दुकान था और उकर नाम था बुन्नू जिसे पान के दुकानों में जो लईका या आदमी था उकर नाम था बुन्नू तब बुन्नू से फिर बैंक के निकलने के बाद रमेजदत से बातचीत करने के बाद रमेजदत काते हैं कि हम अगर पहचानते कि आपके पिता जी जो है तो हम अईसन बेवहार नहीं करते अच्छा परासी कहता है रामकी सोर कि हम मारे उले नहीं थे आपके पिता जी को अब हमको उन्हों के मारेंगे तब बताएंगे ओकर बेटा से कि हाँ हम तुर्बागू के मर ले थें इराम किसो डरे नहीं बता रहा था लेकिन इपान की दुकान जो बुन्नू के था बैंक के आगे उन्हों कहा कि जब पिताजी बैंक से बाहर निकलें तो उनका ओठ कटा हुआ था कपरा उपड़ा फट गया था ठिक है और उनकी सभी सायद सायद उनके पैसे उई से जो हैं सभी लोग छिन लिये थें ऐसा उनके मूँ से निकल रहा था सायद उनके बैंक वाले लोग पिताजी के बगली से पैसा कागज वो सब निकाल लिये थें तो उनके बैंक की बाते अब आगे होती है तब उन्यू जो है वहाँ से देखता है लेकिन कुछ वह इगनोर कर देता है तो पिता जी फिर अनुमान लगाते हैं कि पिता जी जो है बैंक से निकलने के बाद थाना में गय होंगे तथाना में गय होंगे तथाना में जाने के बाद उन्हेंने हो सकता है बैंक वालों के खिलाप रिपोर्ट लिखवाई होगी ऐसा लेखा को सोचते हैं तो थाना में जाते हैं तो थाना के HSO जेकर नाम रहता है रागवेंदर प्रताप सिंग रागवेंदर प्रताप सिंग जो है उस दिन थाना में थें और करैला के भुजिया उनकर घरे से बन के आईल था ठीक है तो लेकिन रागवेंदर प्रताप सिंग के करैला के भुजिया पसंद नहीं था औरत से 13 साल के साधी हाँ 13 साल साधी के हो गया था उनकर बीबी के इतना नहीं पता था कि हमार पती के का पसंद है खाने में और का नहीं पसंद है तो रागवेंदर परताप सिंग को उस दिन टिपिल में मिलल था करैला के भूजिया तो करईला के भुजिया से ऐसे ही रागवेंदर परसाद जी के जो है माथा चकबगा गया था कि भोजन आजाया है करईला के आया है जो हम खा नहीं सकते तो मूंड जो है बिगर गया था तो उसी समय लेखक के पिता जी वहाँ पहुच जाते हैं रागवेंदर परताप सिंग के टेबल पर जैसे ही एक कबर उठावेला रहते हैं वो तब बेचारा के खाय के मन रही रहता है जैसे ही ये कबर खायके मन करते हैं जैसे ही जो है पहुंच जाता है लेखक के पिताजी तो उकड़ा लगता है कि कोई आग या भी खारी, पूछते हैं कि का काम है तो कुछों नहीं बूलता है, खाना होना है नहीं तब फिर चिलाते हैं रागवेंदर पर्ताप्ट सिंग के मियाज इसे ही खराब है जन्मे करते हैं करईला के बुझी है तुरंते अपन सिपाही गजाधर सर्मा के बुलाता है कि आरे तुरा रहते हुए ये अंदर के इसे चलाया गजाधर सर्मा जल्दी एक बाहर ले जाओ गजाधर सर्मा जो है ठाना में से घंसीटते हुए उसे बाहर ले जाते हैं बाहर ले जाते हैं और उसे छोड़ देते हैं ठीक है अब आगे आगे वहाँ से जो है लेखक के पिता जी एक कॉलोनी में जाते हैं जो बहुत इजत्तार कॉलोनी होता है जिसमें कभी भी लराई जगरा या हला गुला नहीं होता है तो उस कॉलोनी में जाते हैं तो वहाँ पे रिटायर्ड तहसिलदार सोनी साहब रहते थे बहुत सारे वहाँ पे लुग रहते थे सब जो है जौबे वला रहता था तो रिटायर्ड सोनी साहब से बाचीत करने पर लेखक को पता चला कि पिता जी यहां पर आय थे उनके बदन पे जो है सिर्फ एक पैंट था बाकी कपड़ा उपड़ा नहीं था तो लोग समझा कि पागल उगल थे और गाली उली जो है दे रहे थे ठीक है यानि कि मुह से गाली उली बख रहे थे लेकिन लेकर लेखक को अपने पिता जी पर भड़ोसा था कि पिता जी जब कुछों बोलते नहीं थे तो गाली कैसे दे सकते हैं तो वही कॉलोनी में कभी सतेंद्र थप्रियाल थे नामों है सब के बिगल बिगल तो नाम एकर है सते कभी सतेंद्र थप्रियाल तो कभी सतेंद्र थप्रियाल से बात करने पर लेखक को पता चला कि पिता जी वो गाली नहीं दे रहे थे वो कह रहे थे कि मैं रिटाइड करमचारी रिटाइड परधान ध्यापक हूँ अपने स्कूल का और मैं अपने गाओं का जो हूँ सरपंज मुखिया हूँ ठीक है ऐसा वो कह रहे थे चिला चिला के लेकिन उनकी आवाजे जो है कोई नहीं सुन रहा था सतेंद्र थप्रियाल से जो है बाचित करन मैं जो हूँ अपने गाओं का मुखिया हूँ ऐसे कह रहे थे तो ऐसे कह रहे थे लेकिन कभी सतेंद्र थप्रियाल को जो है कहीं जाना था तो उगारी में से निकले नहीं क्योंकि उनको लेट हो रहा था और वो वहां से चल जाते हैं लेकिन कहते हैं लेकर हम जानते कि चलिए आगे जो जब सतेंद्र थपडियाल चल जाते हैं तो उनका जो है कोते हैं आगे मालूम उनको चलता है कि जब कोलोनी में आए थे तो लरके उन पर ढेला मार रहे थे और उनको जो है बड़ी बेजती कर रहे थे गाली उली दे रहे थे काहे मार रहे थे मालूम करने पर पता चला कि लेखक के पिता जी रामरतन सराफा के बीबी और साली पर गंदा नजर से देख रहा था गलत बेवहार कर रहा था इसी से लरके काची धेला मार रहे थे लरके से बाच्चीत करने पर लेखक को पता चला कि हम लोग इसलिए ढेला मार रहे थे क्योंकि रामरतन के बीबी और साली पे जो है उनका गलत नजर था लेखा की भी जानते हैं कि जब मेरे पिता जी गलत बोल नहीं सकते हैं गलत देख नहीं सकते हैं तो उनको गलत कोई पे नजर क्यों होगा तो उसोचते हैं लेखक की रामरतन सराफ़ा के यहां उनके बीबी से जो है पानी पीने के लिए क्योंकि प्यास लगी थी पानी मांगने गए होंगे तो वहां पे जो है उनकी बीबी जो है उनको पागल के भेस में देख कर चिलाई होगी तो लड़के आयो गरी जानबे करते हैं कि लड़की थोरा सा भी बोल देती है तो लड़का लोग जो है वहां पे का हो जाता है तो यहां पे लड़का लोग समझ रहा है कि उनकी बीबी और साली पे गलत नजर रख ले है लेकिन ऐसा नहीं था ठीक है अब जो है वहाँ से इस कोलोनी से निकलने के बाद वो लेखक के पिताजी जो है रोड पे आ जाते हैं रोड पे आते हैं तो यह वो नेशनल रेस्टोरेंट के सामने उन्हें देखा गया लगभग तीन बजे के आसपास नेशनल रेस्टोरेंट के पास देखा गया तीन बजे के आसपास तो वहीं पे एक धाबा था धाबा के मालिक के नाम था सरदार सतनाम सिंग सरदार सतनाम सिंग कहते हैं कि आपके पिता जी थे हमें तो मालूम नहीं लेकिन उनके बदन पे कोई कपरा था लेकिन एक पैंट था और वो भी फटा चिटा था और उनका सीर फूटा हुआ था होट कटा हुआ था खोन निकल रहा था और लोग उन्हें मार रहे थे ठीक है बचे पत्थर मार रहे थे रोड पे वो भी पत्थर मार रहे थे और ऐसा सरदार सतनाम सिंग लेखक से बताते हैं कि आपके पिता जी के साथ ऐसे हुआ उसी एक धाबा में पलेट गिलास साप करे वाला नोकर रहता है जिकर नाम रहता है हरी हरी कहता है कि पिता जी भी आपके जो हैं लरके के उपर पत्थर मार रहे थे और कहा रहे थे कि आओ हमसे फरिया लो तो ऐसा लेखा कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता है वो पत्थर ये सोचकर मार रहे होंगे कि हो सकता है कि हमने जो भी ये सब काम अभी देखा कि बैंक में गया हैं थाना में गया हैं ये सब उनका सपना हो और सपने में पत्थर मार रहे हैं कि हो सकता है कि मेरा नींद जो है तूट जाए और मैं इस सपने से बाहर आ जाओं लेकिन ऐसा नहीं होता है हकीकत में ऐसा होता है और नौकर बताता है कि वो भी जो है धेला मार रहे थे लेकिन लेखा सोचता है कि हो सकता है पिता जी सपना देखके ऐसा कर रहे हूं लेकिन ऐसा हकीकत में होता है और नौकर जब धेला उरा लड़का लोग मार रहा था तो नोकर हडी बताया कि पिताजी भी जो है आपके डेले मार रहे थे तो थेकेदार रोडा के बेटा 22 साल के था जह कर नाम था संजू थेकेदार मतलब कि रोड पा तसीली करे वला तो इस अंजू जो है दूतीन रोड पिता जी के सिर पे मार देता है और पूरा सिर जो है फट जाता है और जब तक मारते रहता है उसके पिता जी को तब तक की रोड पर से उठते नहीं है तो जब नहीं उठते हैं रोड पर से तो भीर जो है हट जाती है भीर हट जाती है और अचानक जो है उपूरा एकदम भी हो सी स्तिती में रहते हैं तो सरदार सतनाम सिंग जो है हरी से कहते हैं कि जाओ तो देखो तो उमर उर गए है का तो पानी उन्हीं छीट के देखता है हरी कहता है कि हम नहीं जाएंगे कहा है कि हमको डर लग रहा है कि पुलिस ना आ जाए तो फिर सतनाम सिंग जाते हैं एक बल्टी पानी लेके और दूर से ही उनके सरीर पे फेकते हैं तो वहां कि पूरा मिटी गीली हो जाती है और जब लेखक के पिता जी उठते हैं तो पूरा मिटी से उनका सरीर गंदा सा के हमरे पूछे उचे लगे तई ढाबा हुआ बन करके सिनेमा हूल में वो सिनेमा देखे चल जाता है ठीक है सिनेमा देखे चल जाता है सब तई यहां से उठके जो हैं यहां से उठके उठते हैं लड़के लोग भीरूर लगाया हुए रहते हैं तो वहीं पे सरपंच कंधाई राम तिवारी रिक्षा से जा रहे थे ट्रेन पकरे ठिक नो पिता जी के बच्पन के दोस्ते थे आगाउं के सरपंच थे जो कंधाई राम तिवारी थे उजा रहे थे रिक्षा से ट्रेन पकरने ट्रेन नहीं बस पकरने जा रहे थे तब बस जो है डेली लेट आता लेकिन कापता उस दिन समय पे आग आया था तो समय लेठ हो रहा था तो यह पूछें कि का हो रहा है लोग भीर कहें लगाया है कंधाई राम पूछें लड़का लोग से जो भीर लगाया है लड़का लोग कहा कि कोई पकिस्तानी आया है जो आतंकबादी है तो कंधाई राम जो है ध्यान नहीं दिये अगर ध्यान दिये हुए राते तो हो सकता है वो बच जाते हैं ध्यान नहीं दिये वो कहें कि ठीक है आम जा रहे हैं लेट हो रहा है तो वो वहां से चल दिये अब वहां से लरके लोग के भीर हटने के बाद पीता जी उठते हैं लेखके और मोची गनेसवा के गुम्टी में जाकर घूस जाते हैं अब इमोची जो डेलबे स्टेशन पे लाइन लगा के गुम्टीयन में जो है मोची जो जूता उतसाप करता है सब शपल उपल सीता है सब वही रहता है तो वहां जाकर उसके गुम्टी में घूस जाते हैं तो गुम्टी में जाकर सट के बैठल रहते हैं और उनकर सांस चलाइत रहता है तई मोची गनेसवा जो है पिता जी को पहचानता है लेकिन पहचान कर भी जो है ये कुछ नहीं कर सकता क्यूंकि जैसे ही गुम्टी से निकालता है तो उनके पिता जी का जो है मृत्यू हो गया रहता है ठीक है हो गया रहता है और जब पोस्ट मॉटम कराने ले जाया जाता है तो पोस्ट मॉटम में पता चलता है कि इनके सरीर से ज़्यादा खुन बह जाने के कारण दिमागी संतुलन बिगर जाने के कारण इनकी मृत्यू हो गई रहती है लेकिन एक और बात आप बताईएगा का जहर के इलाज जहरे से है अगर हम जहर खा लेते हैं तो एक बार आउट जहर खाएंगे तो बच जाएंगे यहां पर पंडित राम उतार का भी जो है हम यहां पर गलती मानते हैं काहे कि धहतूरा के रस पियाया था ठीक है पीज के पियाया था तो यहां पर भी तो राम उतार भी क कह रहा है अब लेखक कहता है कि मैं वो दिन को भूल नहीं सकता और मेरे जब अब सपने आते हैं तो मेरे सपने में मैं जो हूँ जंगल में रहता हूँ पहाड के उपर रहता हूँ मैं भागते रहता हूँ मेरे मौत जब नजदीक आती है तो मैं चिलाता हूँ मेरी मान जो है आती है सर पे हाथ सहलाती है फिर चादर उड़ा के जो है सुला देती है और फिर मैं सपना ही देखते रहता हूँ लेकिन मेरे अपने आप से और आप से भी प्रस्ण है कि तीरीच वाला सपना अब मुझे क्यों नहीं आता है यहीं पे जो है कहानी समाप्त होती है और हमें विश्वास है कि इस कहानी को हमने अपने भाजा में आपको पूरा याद करवा दिया है इस कहानी के बाद आप जो है इस चेप्टर के क्वेशन इंसर को बनाने का प्रयास कीजिए क्वेशन इंसर कॉन्फरम है कि आपसे बन जाएगा एक गारांटी हम लेते हैं ठिक है और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है बस सेर करना है और वीडियो देखें उसके लिए धन्यवाद